Hello my side Devender Singh sir, और मैं आज आपको बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करूंगा आपके सामने, नॉन एग्जिस्टिंग मॉलिक्यूल्स। जैसे कि आपने बहुत सारे केसेस में देखा होगा कि कुछ मॉलिक्यूल ऐसे हैं जो एग्जिस्ट करते हैं, कुछ नहीं करते हैं। जैसे PCl5 exist होता है, ठीक है बेटा, और Pi exist नहीं होता है। ऐसे ही PCl5 होता है लेकिन PH5 नहीं होता है। क्यों ऐसा होता है, इन सब चीज़ों की जानकारी लेंगे। आज हम आपको वो सारे मॉलिक्यूल्स भी आपको बताएंगे, वो कौन से मॉलिक्यूल हैं जिसकी हम लोग एक्सपेक्टेशन करते हैं कि वो एग्जिस्ट करता होगा, लेकिन वास्तव में वो एग्जिस्ट नहीं करता है। क्यों ऐसा होता है, कैसे होता है, ये सब जानने के लिए इस video में बने रहिए। और मैं आज आपको सबसे पहले आपको इस टॉपिक की शुरुआत एक छोटे से कॉन्सेप्ट से करूंगा और फिर उन सब चीज़ों को बताऊंगा भी। चलिए, मैं <coughs> सॉरी, <coughs> पहला टॉपिक है PH5 can not exist while PH5 exist। बिल्कुल सही बात है, ये पहला क्वेश्चन मेरे सामने आ गया। तो मैंने इसका आंसर दिया due to non contractions of d orbital in PH5। अब यहां क्वेश्चन मार्क लग गया कि सर क्वेश्चन सही है, आंसर सही है, लेकिन हमें ये तो मालूम ही नहीं कि नॉन कॉन्ट्रैक्शन d orbitals क्या होता है। चलिए नॉन कॉन्ट्रैक्शन d orbitals के बारे में बात करते हैं और उसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। देखिए बेटा, नॉन कॉन्ट्रैक्शन d orbital में सबसे पहले आपको हम बता दें कि जैसे यहां ये Phosphorus है। अब एक्चुअली में जो Phosphorus है ये जिसमें माइनस फाइव निगेटिव चार्ज है, जैसे कि PH5 में होता है। PH5 में Phosphorus पर माइनस फाइव चार्ज है और PF5 के अंदर Phosphorus पर प्लस फाइव चार्ज है। एक्चुअली में क्या होता है कि यहाँ Phosphorus जो है वो निगेटिवली चार्ज है और निगेटिवली चार्ज होने की वजह से उसमें जो d orbitals है, जो कि थ्री पी के से और थ्री डी के बीच में काफ़ी एनर्जी डिफरेंस रहता है, तो ये बेटा पार्टिसिपेट नहीं कर पाते हैं, क्योंकि आपको मालूम होगा कि हाइब्रिडाइजेशन की जो सबसे पहली कंडीशन है वो है कि एनर्जी कंपेटेबल होनी चाहिए, काफ़ी एनर्जी, और जब तक या तो वो एनर्जी कंपेटेबल होनी चाहिए या किसी वजह से कंपेटेबल हो जाए। अब देखिए थ्री एस थ्री पी में ये थ्री डी पार्टिसिपेट नहीं करता, कारण इनके बीच का जो गैप है वो बहुत बड़ा है, एनर्जी भी डिफरेंस भी ज़्यादा है, गैप भी बड़ा है, तो इसलिए ऐसा पार्टिसिपेट। जबकि PF5 में ये जो डी है, ये थ्री डी है, इसकी कॉन्ट्रैक्शन होता है, इसका साइज कम हो जाता है, इसकी एनर्जी कम हो जाती है और ये इनके साथ पार्टिसिपेट करके हाइब्रिडाइजेशन परफॉर्म करने लगता है और यहाँ S P three D hybridization हो जाता है। बिल्कुल सही जवाब आपका। तो मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा कि d orbital का यहाँ कॉन्ट्रैक्शन नहीं हुआ और यहाँ कॉन्ट्रैक्शन। अब ये बेटा कॉन्ट्रैक्शन कब होता है, कैसे होता है, ये भी जानते हैं। तो d orbital यदि हमारे हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट करती है, वो केवल तब करती है जब हमारा जो सेंट्रल एटम है उस पर पॉजिटिव चार्ज हो। निगेटिव चार्ज है तो d orbital का पार्टिसिपेशन संभव ही नहीं है। पहला तो कॉन्सेप्ट ये बना लीजिए। क्यों? क्योंकि जब इस पॉजिटिव चार्ज यहाँ ज़्यादा होगा Phosphorus पर, तो इसके जो d orbital है वो अट्रैक्शन की वजह से शॉर्ट हो जाएंगे और उनके बीच में कॉन्ट्रैक्शन होगा और फिर वो मिक्सिंग होकर हाइब्रिडाइजेशन शो करेंगे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये, राइट राइट। अब बेटा मैं आपको यहीं से थोड़ा आगे की तरफ कि डी ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन में कि ये मैंने आपको बताया है नेसेसरी है कि उसमें सेंटर एटम पर पॉजिटिव, यानी कि उसकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो सेंटर एटम से ज़्यादा वाले इलेक्ट्रोनेगेटिव से जुड़ना चाहिए। मतलब जैसे आपका Phosphorus है वो फ्लोरीन से जुड़ेगा तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, और यदि ये Hydrogen से जुड़ जाएगा तो ये इस पर निगेटिव आएगा, और ये हाइब्रिडाइजेशन में अब भाग नहीं ले सकता ये वाला Phosphorus, क्योंकि हाइब्रिडाइजेशन में केवल और केवल तब पार्टिसिपेशन होगा होगा जब ये डी ऑर्बिटल का पार्टिसिपेशन कब होगा, जब ये Phosphorus पर पॉजिटिव चार्ज हो और डी और पॉजिटिव चार्ज की वजह से, अट्रैक्शन की वजह से ये कॉन्ट्रैक्शन क्रिएट करता है। ठीक है, अब जैसे यहाँ पे देखिए पॉजिटिव चार्ज ये ये कॉन्ट्रैक्शन की वजह होती है। Partial positive charge contract the valence shell d orbital sufficiently close to the p orbital, it is called d orbital contractions. और d orbital contraction जो होता है बेटा इन्वॉल्वमेंट, और जब वो कॉन्ट्रैक्शन होता है तभी वो हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट करता है, राइट। चलिए मैं आपको थोड़ी सी बातें और बताऊं। अब देखिए ए यहां पर Phosphorus पर प्लस फाइव चार्ज है, तो ये d orbital contraction होगा, यहाँ हाइब्रिडाइजेशन होगा, S P three D participate करेगा, यहाँ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ माइनस फाइव चार्ज है, यहाँ प्लस सिक्स चार्ज है, और यहाँ डी का पार्टिसिपेशन हो जाएगा S P three D two, बिल्कुल सही जवाब है। यहाँ माइनस सिक्स है, बिल्कुल पार्टिसिपेट नहीं करेगा। यहाँ हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा एस पी थ्री डी, क्यों? यहाँ प्लस फोर चार्ज है, ये पार्टिसिपेट नहीं करेगा, माइनस फोर चार्ज है। ये पार्टिसिपेट करेगा क्योंकि यहाँ प्लस फोर चार्ज है, और ये यहाँ पर आएगा माइनस फोर, तो ये पॉसिबल नहीं है। यहाँ प्लस सिक्स पार्टिसिपेशन होगा डी का, जैसे यहाँ हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा S P three D two, यहाँ S P three D three, और यहाँ तो ऐसा कुछ भी नहीं है। क्यों? क्योंकि चार्ज माइनस में है, और यदि चार्ज माइनस में है तो फिर पार्टिसिपेशन का कोई मतलब नहीं बनता है। अब जैसे मैं आपसे कहूँ B R F five molecule exist d orbital contraction, यहाँ d orbital contraction होगा, वेरी गुड, कि ये देखिए, और यहाँ कॉन्ट्रैक्शन हो ही नहीं सकता, यहाँ कॉन्ट्रैक्शन, अब यहाँ कॉन्ट्रैक्शन हो जाता है, बिल्कुल सही बात है, यहाँ कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो पाता है। क्यों? आयोडीन की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो Phosphorus से कम होती है, सॉरी आयोडीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी Phosphorus से ज़्यादा है, जिससे आयोडीन पर माइनस वन, इस पर प्लस, तो आयोडीन पर क्या चार्ज हो जाएगा? अब यदि हम ये कहूँ कि यहाँ मैं थोड़ा गलत बोल गया, मैं अपनी बातों को वापस लेता हूँ, और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी यानी कि क्या बेटा, Phosphorus की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो किससे ज़्यादा है मेरे बेटा? आयोडीन से ज़्यादा है। शायद मैंने यही बोला या उल्टा बोल दिया, चलिए खैर, ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी तो यहाँ माइनस, और जब ये माइनस चार्ज होगा तब डी ऑर्बिटल में कोई पार्टिसिपेशन होना ही, यानी कि यहाँ S P three D hybridization हो ही नहीं सकता। यहाँ भी सेम, सेम। अच्छा, अब बच्चे कह रहे हैं सर ये बनता है, ये नहीं बनता। ये बेटा ड्यू टू स्टेरिक क्राउड, यहाँ पे कारण है स्टेरिक क्राउड, इसका रीजन है। यहाँ पर ये बनता है, बिल्कुल बनता है। ये PCl5 बनता है, बिल्कुल हो जाता है, ठीक है। क्यों? Plus five, this is plus five, S P three D और ये हो जाएगा S P three D two. अब बेटा मैं आपको यहाँ कुछ बातें बताऊँ कि जैसे I F seven बनता है, बिल्कुल बनता है, d orbital contraction ए ये यहाँ पॉसिबल है, यस, प्लस सेवन, यहाँ पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि यहाँ वही मैं आपको पहले बता चुका हूँ बेटा, इसमें कितना माइनस पाँच और ये माइनस, ये एस सी एल बेटे ए यहाँ भी सेम रीजन है कि यहाँ ये माइनस है और ये यहाँ पर, सॉरी ये माइनस है, माइनस सिक्स और ये यहाँ पर प्लस वन, क्योंकि सल्फर की इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी जो है, ठीक है। लेकिन यहाँ एक चीज़ बेटा मैं थोड़ा सा आपसे बात कहूँ कि सल्फर की इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी जो है वो कम होती है, यहाँ पे प्लस सिक्स तो हो जाएगा चार्ज <coughs> लेकिन क्राउड यहाँ आंसर है ड्यू टू स्टेरिक क्राउड, यहाँ भी बेटा स्टेरिक क्राउड, राइट, यहाँ भी स्टेरिक क्राउड, यहाँ भी आंसर स्टेरिक क्राउड का कारण है, ठीक है। और ये आप, ठीक है, और ये फॉर्मेशन होता है, ये नहीं होता, और ये कारण भी आपका स्टेरिक क्राउड है, भीड़ इतनी है कि वो एकोमोडेट ही नहीं हो पाते। PCl5 बनता है, बिल्कुल बनता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। NCl5 नहीं बनता, क्यों? क्योंकि बेटा NCl5 इसलिए नहीं बनता क्योंकि यहाँ नाइट्रोजन जो है, ए नाइट्रोजन, उसके पास वन एस टू, देखिए बेटा one S two, two S two, two P three, two D तो होता ही नहीं d orbital. यहाँ पे आंसर है due to the absence of d orbital, ये भी absence of d orbital, absence of d orbital, ठीक है, एब्सेंस ऑफ d orbital, क्योंकि यहाँ भी जो हाइब्रिडाइजेशन आएगा मेरे बेटा वो आएगा एस पी थ्री डी, यहाँ भी पॉसिबल नहीं है, ये d orbital नहीं है, पॉसिबल नहीं है, ये क्राउड की वजह से, स्टैरिक क्राउड, स्टैरिक क्राउड इसका कारण ये बन जाता है। ये भी पॉसिबल है, ये भी पॉसिबल है, ये भी पॉसिबल है, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ रहा होगा, और ये भी आपका पॉसिबल है, ठीक है। चलिए इसके बाद बेटा एक क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है जो हमारे अक्सर X E F three negative जो होता है वो वो एग्जिस्ट नहीं करता है। कारण ये है बेटा कि इसमें जीनोन के ऊपर प्लस टू चार्ज आता है और प्लस टू चार्ज इतना कम चार्जेस है यहाँ प्लस टू कि इसके d orbital contraction नहीं हो पाता है, जिसके d orbital contraction ना होने की वजह से S P three D hybridization, क्योंकि स्ट्राइक नंबर छः है यहाँ पर, ये पॉसिबल नहीं हो पाता है और इसलिए ये एग्जिस्ट नहीं करता है। तो यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो निश्चित तौर पे आप बेटा इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें और ज़रूर, और कोई आपका सुझाव होता है तो आप कमेंट्स में लिखें, और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसके ऊपर कमेंट्स जरूर लिखें। ठीक है, thank you बेटा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।